अगर आप अपने चेहरे से फेशियल हेयर को परमानेंटली ख़त्म करना चाहती हैं तो दो स्टेप वाला इस होम रेमेडी को करके देखिए, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट देने वाला है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्किन का खूब सारा ध्यान आप लोग रख रहे होंगे। खूबसूरत दिखना हर कोई चाहता है, हर कोई ये सोचता है कि स्किन जो है हमेशा ग्लो करे, खूबसूरत दिखे, कोई भी फेस पे दाग ना हो, कुछ भी ना हो, स्किन चमकता धमकता हो। लेकिन जो ये फेशियल हेयर होता है ना, बहुत ज़्यादा परेशान कर देता है, स्किन काला सा दिखने लगता है और ये परमानेंटली जाता भी नहीं है। चाहे हम अपने फेस पे कुछ भी लगा लें, कुछ भी कर लें, लेकिन ये ख़त्म नहीं होता है। तो इस फेशियल हेयर को परमानेंटली साफ करने के लिए आज मैं दादी माँ के बताए हुए इस घरेलू नुस्खे के बारे में आप लोग को बताने वाली हूँ। इसका रिजल्ट अमेजिंग मिलेगा। तो हम ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, चलिए चलते हैं किचन में और देख लेते हैं इस सलूशन को हम किस तरीके से बनाने वाले हैं और वीक में कितनी बार लगाना है तो बाल हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। पूरी जानकारी लेकर के जाइएगा। तो हम आ गए हैं किचन में, हमें लेना है एक पतीला और इसमें हम आधा गिलास पानी ऐड कर दिए हैं। पानी में थोड़ा सा उबाल आ जाएगा तो इसमें आपको ऐड कर देना है 10 से 12 लौंग, जो कि गरम मसाला का एक हिस्सा है। खाने वाला लौंग आपको गरम मसाला में मिल जाएगा और इजीली सभी के किचन में होता ही होता है। जो भी रेमेडी आप लोग के साथ मैं शेयर करती हूँ, कहीं भी आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके किचन में सारा सामग्री मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे 10 से 12 लौंग लिए थे और इसमें हम एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर दिए हैं। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि ये काम नहीं करेगा, इससे कैसे फेशियल हेयर हटेगा। आप जब यूज करेंगी ना तो आप खुद हैरान हो जाएंगी। इस रेमेडी के थ्रू बहुत सारे लोगों के फेस के जो बाल है परमानेंटली ख़त्म हो गया है, तो आप भी ट्राई कर सकती हैं। इसे बनाने के बारे में पूरी जानकारी लेकर के जाइएगा अगर आप होम रेमेडीज पे विश्वास करती हैं तो। फेशियल हेयर को रिमूव करने के लिए घरेलू नुस्खा से बेहतर कुछ भी नहीं होता है। एक नेचुरल होता है और स्किन को नुकसान पहुंचाए बगैर बालों को हटा भी देता है हमेशा के लिए। किचन में कुछ रखी सामग्री का यूज करके आप इस फेशियल हेयर से परमानेंटली छुटकारा पा सकती हैं। जब भी हम पार्लर में थ्रेडिंग कराते हैं तो स्किन काफ़ी ज़्यादा रेड हो जाता है, दाना निकलने लगता है। पर इस तरह का घरेलू नुस्खा आप यूज करेंगी, रेगुलर बेस पे लगाएंगी अपने फेस पे, तो फेशियल हेयर कब ख़त्म हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि ये सोल्यूशन बन के तैयार हो गया है। इसमें हम लौंग लिए थे और दालचीनी का टुकड़ा था। अब ये अच्छे से पक गया है। इसे पकाने में मुझे 10 मिनट लगा था। गैस का फ्लेम कम करके आप इसे 10 मिनट के लिए पकाइएगा। पानी का कलर पूरी तरह से चेंज हो जाएगा। ठीक है जी, इस तरीके से इसका कलर हो जाएगा। सारा गुण इस पानी में आ जाएगा। जो हम उसमें दालचीनी ऐड किए थे और लौंग, उसका सारा गुण इस पानी में आ गया है, तो कलर पूरी तरह से चेंज हो गया है। इस पानी को बनाकर आप फ्रिज में रख भी सकती हैं। रोज़ रोज़ बनाने की झंझट भी आपको नहीं रहेगी।
तो सबसे पहले हम दो पार्ट में इसे कर ले रहे हैं। आधा से ज़्यादा हम एक बाउल में लिए हैं। इसे किस तरीके से फेस पे लगाना है वो भी बताऊंगी और इसे हम कौन सा पैक बनाने वाले हैं वो भी जानकारी आप लोग को देने वाली हूँ, तो बने रहिएगा। ये फेस पैक जो है ना, इसे बनाकर आप रखिएगा मत, उतना ही बनाइएगा कि एक बार में ख़त्म हो जाए, लेकिन पानी को बनाकर आप रख सकती हैं। तो हम यहाँ पे एक चम्मच लौंग का पानी लिए थे और इसमें हम आधा चम्मच ऐड कर रहे हैं शहद, जो कि काफ़ी ज़्यादा चिपचिपा होता है, फेशियल हेयर को साफ भी करता है। अगर आपके स्किन को शहद नहीं सूट करता है तो ऐसे में आप इसे स्किप कर दीजिएगा। मतलब कि शहद मैं इसलिए डाल रही हूँ ताकि थोड़ा सा ये चिपचिपा हो जाए और फेशियल हेयर को इंस्टेंट खींच के निकाले। आपके स्किन को नहीं सूट करता है तो इस केस में आप इसे स्किप कर सकती हैं, ठीक है जी। तीसरी इंग्रेडिएंट हम यहाँ पे ले रहे हैं सिंपल सा गेहूं का आटा, जो कि सभी के घर में इजीली ये भी मिल जाता है। आप इसके जगह पे कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं, यानी कि जो भुट्टे का आटा होता है ना, उसका भी आप यूज कर सकती हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे ले रही हूँ गेहूँ का आटा, जिसका कि रोटियाँ बनता है और ये काफ़ी ज़्यादा चिकना पाउडर होता है, जो फेशियल हेयर को बहुत ही आराम से निकाल देता है, स्किन पे चिपक जाता है, बालों में चिपक जाता है और आराम से बालों को खींच के निकाल देता है। अब इसमें हम थोड़ा सा ऐड कर रहे हैं पाँच से छः बूंद कोकोनट ऑयल, ठीक है जी। नारियल का तेल आप इसमें डालिएगा ज़रूर, नहीं तो फिर ये पैक निकालना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा चिकना है, गेहूं का आटा है, प्लस इसमें हम जो लौंग डाले थे उसका पानी है, शहद है, तो ये सभी मिलके स्किन पे वैक्स की तरह चिपक जाए। तो स्किन थोड़ा सा रेड ना हो और सॉफ्ट भी रहे तो उसके लिए आप इसमें थोड़ा सा नारियल तेल ज़रूर डाल दीजिएगा। इस पैक को मैं बहुत कम बनाई हूँ, एक बार में ख़त्म हो जाएगा। अगर फेशियल हेयर को हटाने के चक्कर में आपका स्किन बहुत ज़्यादा लूज हो गया है, झुर्रियाँ बहुत ज़्यादा दिख रही है, या तो स्किन डार्क सा हो गया है, अपर लिप का जो एरिया पूरी तरह से अलग हो गया है, स्किन सांवला पड़ गया है, तो ऐसे में आप थ्रेडिंग कराना आज से बंद कर दीजिए। होम रेमेडी के थ्रू आप साफ करेंगी तो इसकी ग्रोथ भी दिन प्रतिदिन कम होती जाएगी और ये आपकी स्किन को नुकसान भी नहीं करेगा, ठीक है जी। अगर आप रेजर का यूज करती हैं फेशियल हेयर को साफ करने के लिए तो उसकी ग्रोथ इतनी जल्दी आ जाती है, पाँच से छः दिन में बाल निकलने लगता है। अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम होता हो तो कमेंट करके बताइएगा कि रेजर के थ्रू बाल साफ करने पे बहुत जल्द उसकी ग्रोथ आ जाती है। तो अभी ये जो पैक था बन गया है, चलिए देख लेते हैं फेस पे लगाना कैसे है। तो अभी हम रेडी हो गए हैं फ्रेंड इसे लगाने के लिए। तो किस तरीके से लगाना है, सबसे पहले अपने फेस को क्लीन कर लीजिएगा और फेस को क्लीन करने के बाद थोड़ा सा लेना है आपको कॉटन और जो लौंग वाला पानी था ना उसे सबसे पहले हम अपने फेस पे लगाएंगे, जहाँ का बाल हमें साफ करना है, ठीक है जी। लेकिन इसे लगाने से पहले पहला स्टेप आपका होना चाहिए फेस को क्लीन करना। क्लीन करने के बाद इस पानी को अच्छे से टैप कर करके लगा लीजिएगा। अगर आपके पास स्प्रे बोतल है तो फिर आप उसका भी यूज कर सकती हैं, लेकिन कॉटन से अच्छे से लग जाएगा। सिर्फ आप उसी एरिया पे लगा लेंगी जहाँ का बाल आप साफ करना चाहती हैं, पूरे फेस पे नहीं लगेगा, ठीक है। तो अच्छे से कॉटन की सहायता से इसे लगा लीजिएगा इस पानी को, और जो पानी बचेगा उसे फ्रिज में आप रख लीजिएगा। इसे लगाकर आप छोड़ दीजिएगा ताकि ये जो पानी है ना फेस पे सूख जाए, अच्छे से पूरी तरह से सूख जाएगा। उसके बाद से उस पैक को हम लगाने वाले हैं। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि ये काम कैसे करेगा, तो देखिए जो लौंग होता है ना फ्रेंड, उसमें बहुत सारे ऐसे गुण होते हैं जो लूज स्किन को टाइट करता है, फेशियल हेयर के जड़ को बहुत ज़्यादा वो कमज़ोर करता है, बाल जड़ से निकलने लगता है। तो लौंग भी बहुत अच्छा काम करता है फेशियल हेयर को हटाने के लिए, और गेहूं का आटा तो बहुत पुराने ज़माने से यूज होता ही आ रहा है। तो ऐसे में ये सभी मिल के फेशियल हेयर को हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। ये नेचुरल रेमेडी है, आपको सोचना नहीं है कि इसे हम लगाएं कि ना लगाएं, थोड़ा सा लगा कर देखिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो ये जो पानी हम लगाए थे ना पूरी तरह से सूख गया है फेस पे, जहाँ पर मैं लगाई थी स्किन पे वो सूख गया है, पता नहीं चल रहा है। सूखने के बाद ये जो पैक हम बना करके रखे थे इसी के ऊपर हमें लगाना है, ठीक है। इसी के ऊपर लगा लीजिएगा। लगाकर पाँच से छः मिनट के लिए हल्के हाथ से मसाज करना है, ताकि जब हम मसाज करेंगे तो बालों के जड़ों में जो पैक है जाएगा। तो जो लौंग का पानी है ना वो फेशियल हेयर के जड़ को सॉफ्ट बनाएगा। तो इसे हमें मसाज करना है पाँच से छः मिनट के लिए। जो नेचुरल चीज़ें होता है फ्रेंड ना, वो स्किन को नुकसान नहीं करता है। हो सकता है कि आपके फेस पे काम ना करे, क्योंकि सबका स्किन टाइप अलग होता है। तो जो आप लोग कमेंट करते हैं ना कि एक बार में रिजल्ट नहीं दिया, काम नहीं किया, तो हो सकता है कि आपके फेस पे एक बार में रिजल्ट ना दे, तो आप लोग कई बार उसे यूज भी नहीं करते हैं। एक बार में कोई काम नहीं करता है तो फिर आप उसे छोड़ देते हैं और बाद में कमेंट करते हैं कि ये काम नहीं किया। चार पांच बार लगा कर देखिए, ये कोई केमिकल ट्रीटमेंट नहीं है कि आपके चेहरे के जो बाल है एक बार में हटा देगा। आप लोग खुद सोच कर देखिए, अगर आप फेस पे थ्रेडिंग कराती हैं तो बालों को एक बार में निकालता है, अगर आप वैक्स कराती हैं तो बालों को एक बार में निकालता है, लेकिन वो इतना जल्द बालों की ग्रोथ दोबारा से आ जाती है, वो आपकी स्किन को नुकसान भी करता है। लेकिन अगर आप घरेलू तरीके से फेशियल हेयर का ट्रीटमेंट घर पे करती हैं, अपने हाथों से करती हैं, तो जो भी रेमेडी आप तैयार करेंगे, जो भी पैक आप बनाएंगी, तो आपको इतना तो पता होगा ना कि आप इसमें क्या मिक्स की हैं। बिल्कुल नेचुरल होगा, केमिकल्स फ्री होगा, तो कैसे वो स्किन को नुकसान कर सकता है। आप लोग खुद सोच कर देखिए, वो नहीं नुकसान करेगा। रेगुलर बेस पे लगा करके देखिए, बहुत अच्छा ये आपके फेस पे काम करेगा, लेकिन हो सकता है कि एक बार में रिजल्ट ना दे। मुझे बताना बहुत ज़रूरी था क्योंकि आप लोग का बहुत सारा कमेंट आ रहा था।
कि ये काम नहीं करता है, तो एक बार में नहीं काम करेगा, उसके लिए कई बार आपको लगाना पड़ेगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इस पैक को मैं लगाकर पाँच से छः मिनट के लिए मसाज की थी। मसाज करने के बाद इसको मैं छोड़ दी थी दस मिनट के लिए और दस मिनट में काफ़ी हद तक स्किन पे सूख गया है। तो इसे हमें बालों के अपोजिट डायरेक्शन में क्लीन करना है। इस पैक को आप रोज़ भी लगा सकती हैं, अपने स्किन केयर में शामिल कर लीजिए। ये आपके लूज स्किन को टाइट करेगा, कलर को फेयर करेगा। अगर आपकी स्किन को सूट करता हो तो थोड़ा सा आप इसमें फिटकरी भी डाल सकती हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे नहीं ली हूँ। फिटकरी भी काफ़ी अच्छा काम करता है फेशियल हेयर को हटाने में। तो इसे क्लीन करने के लिए एक गीली हैंकी ले लीजिएगा और ले करके अच्छे से इसे क्लीन कर लीजिएगा बालों के अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। डायरेक्ट पानी से धुलेंगी तो हो सकता है बाल ना निकले, हैंकी के थ्रू ही क्लीन करिएगा। और जो जो स्टेप आप लोग को बताई हूँ सेम उसे फॉलो करिएगा, बहुत अच्छा ये आपको रिजल्ट देगा। आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए।